नमस्कार किसान साथियों, मैं आपका दोस्त नरेंद्र पोरवाल आपके अपने YouTube चैनल desh ki Saan hamare kisan में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। किसान साथियों, हम भाव भविष्य का वीडियो भी डाल रखा है, साथ ही साथ बांग्लादेश की जो निर्यात की खबरें हैं, कब चालू होता है, कब बंद होता है, कितनी गाड़ियाँ जा रही है, ऐसी खबरें हमने लगातार वीडियो के माध्यम से आप तक पहुँचाई हैं। और आज के वीडियो में भी हम बांग्लादेश में प्याज निर्यात की क्या स्थिति है, अभी कितनी गाड़ियाँ खड़ी हैं, कितनी इंटर हुई हैं, क्या भाव पर कौन सा माल बिक रहा है, वेराइटी अनुसार हम बताने वाले हैं। तो आप पूरी जानकारी के लिए वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखें, जिससे आपको पूरी जानकारी समझ में आए। आपको जानकारी पसंद आए, मेहनत पसंद आए, आप लाइक के रूप में अपना प्यार हम तक जरूर पहुंचाएं और ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक पहुंचाने के लिए व्हाट्सअप, फेसबुक और अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर शेयर भी जरूर करें, जिससे वह भी इस जानकारी का लाभ ले सकें और हमारी मेहनत सफल हो। और खेती से संबंधित, मंडी भाव से संबंधित और किसानों से जुड़े हर एक मुद्दे की जानकारी को जल्दी से जल्दी प्राप्त करने के लिए चैनल को लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करें और पास में लगा घंटी का बटन भी जरूर दबा दें, जिससे हम जो भी जानकारी के वीडियो डालेंगे वो बिना देरी के आप तक जल्दी से जल्दी पहुंच जाएंगे। तो आइए बिना देरी के जानकारी शुरू करते हैं।
किसान साथियों, बांग्लादेश में भारत से प्याज चार बॉर्डर के माध्यम से जाता है, जिसमें कि गोजडंगा बॉर्डर, मेहंदीपुर बॉर्डर और हिली बॉर्डर और एक बॉर्डर है पेट्रापोल बॉर्डर। इन चार बॉर्डर के माध्यम से जो है प्याज इंटर होता है और फिर सेंटर पर जाकर बांग्लादेश में बिकता है। अब बात करें गोजडंगा बॉर्डर की, तो यहाँ से सबसे ज़्यादा माल अभी जाता है। आज भी वहाँ पर एक सौ बयासी गाड़ी की आवक है और सभी गाड़ियाँ पास होने की अभी उम्मीद है। उसके बाद जो मेहंदीपुर बॉर्डर है वहाँ पर भी बहत्तर गाड़ी की आवक है और वहाँ पर भी सभी गाड़ियाँ आज इंटर हो जाएगी। उसके बाद जो हिली बॉर्डर है वहाँ पर भी तिरालीस गाड़ी की जो आवक है और सभी जो माल है वह अंदर पास होने की संभावना वहाँ पर भी है। उसके बाद एक छोटा बॉर्डर पेट्रापोल बॉर्डर है, वहाँ पर भी आज तेरह से चौदह गाड़ी की आवक है और वह भी सब वहाँ पर पास होने की उम्मीद है। किसान साथियों, ये तो बात हो गई सभी बॉर्डर पर आवक की। अब बांग्लादेश में भारतीय प्याज का क्या भाव चल रहा है, अगर उसकी बात करें तो जो सुपर क्वालिटी का प्याज है वह चालीस रुपये बांग्लादेशी टका में प्रति किलो के हिसाब से बिक रहा है, जो कि अड़तीस से चालीस रुपये का भाव है। उसके बाद जो मीडियम क्वालिटी का गोल्टा गोल्टी माल है वह पैंतीस रुपये से अड़तीस रुपये तक बिक रहा है, जिसमें छर्री और गोल्टी भी शामिल है, वह बत्तीस रुपये से लेकर पैंतीस रुपये तक बिक रहा है। बाकी हल्का माल जो कि थोड़ा ख़राब भी हो रहा है वह अट्ठाईस रुपये से बत्तीस रुपये अपनी क्वालिटी अनुसार बांग्लादेश में अभी बिक रहा है। भाव ठीक ठाक चल रहे हैं, ज़्यादा कोई विशेष तेज़ी भी नहीं है, तो कोई मंदी के आसार भी अभी नहीं लग रहे हैं, क्योंकि आवकें सामान्य बताई जा रही हैं। साथियों, बताए गए भाव बांग्लादेशी टका जो कि वहाँ की करेंसी है
उसके अनुरूप है, आप इसे देसी या अपनी इंडियन करेंसी में भी कन्वर्ट कर सकते हो।
हमारा
भारतीय एक रुपया बांग्लादेश के एक रुपये इकतीस पैसे के बराबर होता है, तो इस हिसाब से आप अपने भारतीय रुपए में भी इसे कन्वर्ट कर सकते हो, तो आप कर सकते हो। तो किसान साथियों, यह थी बांग्लादेश बॉर्डर से पूरी जानकारी, जिसमें आवक, भाव और हमने सभी तेजी मंदी की बात की है और वहाँ की पूरी सटीक स्थिति बताने का प्रयास किया है। आपको हमारी जानकारी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं, अच्छी लगी हो तो लाइक करें। और किसान साथियों, इसके अलावा कोई खेती से संबंधित या मंडी भाव से संबंधित आपके कोई सवाल या सुझाव हो तो आप वह भी कमेंट जरूर करें, जिससे हम आपके सवालों के जवाब भी देंगे, आपके कोई सुझाव होंगे तो वह भी ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक पहुंचाने का प्रयास करेंगे। जानकारी को पूरा देखा है तो जय हिंद कमेंट जरूर करें, जिससे हमें पता चल सके कि कौन-कौन किसान भाई हमारी जानकारी को पूरा अंत तक देखते हैं। किसान साथियों, चैनल पर जाकर खेती से संबंधित, मंडी भाव से संबंधित और भी सोयाबीन की खेती, खरपतवार नियंत्रण और सभी जानकारी हमने डाल रखी है। प्याज भाव भविष्य, लहसुन भाव भविष्य, सोयाबीन भाव भविष्य की सभी विशेषज्ञों से राय लेकर उनसे डायरेक्ट इंटरव्यू भी हमने किए हैं, तो आप वह भी जाकर देखें। उन्हें भी लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। फिर मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।